नमस्कार, मैं Priyanka Singh. Happy Navratri friends. आज का रेसिपी कुछ अलग और कुछ हटके हमने बनाया है और ये नवरात्रि स्पेशल स्वीट्स है। बहुत टेस्टी और बहुत ज़बरदस्त है फ्रेंड्स। चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने छः आलू लिया है। आलू को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेना है और ये रेसिपी आलू बॉयल किया हुआ से ही बनता है। जब बॉयल करके आलू बनाएंगे तभी इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। घी हमने बड़े वाले चम्मच से दो चम्मच घी लिया है। इसमें ड्राई फ्रूट थोड़ा सा ऐड किया है। इसको हल्का रोस्ट करेंगे। ड्राई फ्रूट भुना जाएगा तो इसको निकाल लेना है और ऐसे ही देखिए हल्का सा साइड कर लीजिएगा कलछा कि इसमें से जितना एक्स्ट्रा घी है वो निकल जाए। काजू और बादाम अच्छी तरह से भुना गया है, इसको निकाल लिए हैं। उसी घी में हम ऐड करेंगे किशमिश और किशमिश को भी हम रोस्ट कर लेंगे। और ये लो मीडियम पे कीजिएगा, क्योंकि लो पे कीजिएगा तो ये जल्दी जलता नहीं है। और उसी घी में हम ऐड करेंगे आलू जो कद्दूकस किया हुआ है। इसको भूनेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम पे रखिएगा। मीडियम पे ही आलू को भूनना है। जितना ही बढ़िया हमारा आलू भुनाएगा उतना ही बढ़िया हमारा आलू का हलवा बनेगा। फ्रेंड्स, हम हलवा बना रहे हैं वो भी आलू का navratrispecial। और देखिए जितना भुनाते गया है उसमें से घी काफ़ी एक्स्ट्रा छोड़ दिया है। इसमें हम ऐड करेंगे चीनी, चार चम्मच हमने ऐड किया है चीनी, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। आलू के हलवा में ज़्यादा घी मत डालिएगा क्योंकि ये एब्जॉर्ब नहीं करता है, पूरा सोखता नहीं है, ये पूरा छोड़ देगा घी जो है आलू से। और यहाँ पे हमने मलाई तीन चम्मच ऐड किया है। घर का ये मलाई है फ्रेंड्स और ये शुद्ध है, मार्केट से लाया हुआ मलाई यूज़ मत कीजिएगा क्योंकि ख़ास करके नवरात्रि में ऐसे बनाना है तो आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से फ्लेवर और टेस्ट बहुत बढ़िया आता है और मलाई से तो टेस्ट इसका दोगुना बढ़ गया है। यहाँ पे हम ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट जो हमने भून के रखा है इसको बारीक हमने कट कर लिया है, थोड़ा सा बचा के रखेंगे garnishing के लिए। और ड्राई फ्रूट डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है हलवा को। और ये देखिए काफ़ी सारा घी छोड़ दिया है, इसमें मैंने एक्स्ट्रा घी बिल्कुल नहीं डाला है और ये इतना ज़्यादा घी छोड़ा है। और ये देखिए हमारा आलू का हलवा बनके रेडी हो चुका है। कितना मस्त दिख रहा है, ना देखने में पता चलता है और ना खाने में पता चलता है कि ये आलू का हलवा है। इतना ज़बरदस्त और इतना बढ़िया इसका टेस्ट आता है फ्रेंड्स कि खाएंगे तो कहेंगे कि ये आलू है ही नहीं। मेरा रेसिपी आपको कैसा लगा आलू का हलवा ज़रूर लिख कर भेजिएगा और लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजना बिल्कुल मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे अलग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी navratri.